क्या मंगल गराय पर कभी कोई एलियन सबेता राज करती थी? क्या मंगल गराय कभी पर्थवी के तरह ही रहा होगा? क्या मंगल गराय पर कभी परमानो यूदू हुआ था? अगर मंगल ग्राय पर रहने वाली एलियन सबेता इतनी एडवांस थी तो आखिर वो कैसे नश्ट हो गई इस वीडियो में ऐसे ही रहसे में स्वालों से उठाएगे पड़ता और जानेंगे मंगल ग्राय का सच सब्सक्राइब करें स्मार्ट साइंटिफिक का और दबाय बेल आइकन को ताकि आपको मिलिये हर नोटिफिकेशन सबसे पहले मंगल ग्राय सूरस से चोता ग्राय है और पड़तियों से लगवक 619 मिलियन किलो मेटर दूर है मंगल ग्राय का एक साथ 666 दिन का होता है मंगल ग्राय भी पर्थवी की तरह अपने एक्सपर जुखा हुआ है जिसकी वज़ाई से मंगल ग्राय पर भी डितुय बदलती रहती है वेग्यानिकों की नजर इस ग्राय पर लंब समय से है और वेग्यानिक इसके बीते वे कल को समझने की कोशिस कर रहे है वेग्यानिकों का नुमान है कि मंगल ग्राय पर कभी जीवन रहोगा और इस बात की पुष्टी के लिए वेग्यानिक इस ग्राय पर मिस्सन बेजते रहते है आखिर क्या है मंगल ग्राय का बीता हुआ कल क्या इस पर कभी कोई एलियन से बेता राज करती थी ड्रेक एक्वेशन के अनुसा केवल हमारे मिलकीवे गलेक्सी के लाको ग्राइपर जीवन हो सकती जिन में हमसे एडवांस और हमसे कमजूर दोने तरह की सबेता ही हो सकती है लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह आता है कि अगर हमारी गलेक्षी में लाको ग्रैपर अलियन सबैता ये मौझूद है लेकिन अभी तख हमें अलियन सबैता से क्यों नहीं मिल पाई इस सवाल का जवाब फर्मी परा डोकस से मिलता है फर्मी परा डोकस के नुशा कोई सबैता जितनी एडवांस होती जाती है तो उसके खतम होने के चांसेज भी उतने ही बढ़ जाते है या तो वो प्राकर्थिक तोर पर या खुद सही गल्दिया करके जैसे आपस में वर्ड वार करके नश्ट हो जाती है हमारी पर्त्वी के बनने से पहले ही हमारी गलेक्शे में कई ग्रह पर एलियन सबेताय राज भी कर चुकी होगी और अब ग्रह नश्ट भी हो चुके होगे लाल ग्रह मंगल भी साइद इशी परकार के बदलाओं से गुजर चुका है हमारी पर्त्वी इस ओड़ा गरसर हो रही है वे गानिकों का माना की अतीत में मंगल करह पर भी परत्वी की तरह defending हुआ करता था मंगल के परत्वी पर भी नदिया और साकर मुझूद थी ऐसा मानना जाता है कि कभी मंगल ग्रह पर भी कोई बुदी मान सबेता वास करती थी क्योंकि मंगल गरह पर भी बड़ी बड़ी नहरे भी खोजी गई है जो कि वहाँ अपने आप नहीं बनी बलकि किसी बुद्धी मान सबेता नहीं उसे बनाया होगा अब सवाल यह उड़ता है कि आखिर इतनी उन्नत सबेता कैसे भी लुप्त हो गई और कभी हरा बरा दीकने व्ला मंगल गरह किसे लाल गरह में बदल गिया आखिर ऐसा क्या हुआ था मंगल गरह पर जो आज भी वो वन्जिर और वीरान हो गया है 2014 में डोक्टर जोन ब्राइटन ब्रग ने एक सब को चोकाने वाजे बात कही उन्होंने का कि मंगल ग्रहापर कभी उनत सब्यता निवास करती थी और परमाणों यूद की वज़े से ये सब्यता नश्ट हो गई ब्राडन ब्रंक का मानना था कि मंगल ग्रहापर दो बड़े परमाणों हमले विये थे जिनकी वज़े से पूरे मंगल ग्राय पर जीवन समापत हो गया था जिसके परमान आज भी मंगल ग्राय पर देखे जा सकते है यह तो अब्रावन पर की केवल एक थियोरी थी लेकिन वही दूसरी और 2011 में वेगयनिकों ने बताया कि मंगल ग्राय कर लाल होने का कारण है कि वहाँ पर प्राक्रतिक रूप से थर्मन निकुलियर विस्पोर्ट हुआ था जिसकी वज़े से मंगल ग्राय के चारो और रेडियो एक्टिव पदार यूरेनियम थोरियम एवं रेडियो एक्टिव पोटेशियम की एक पतली परत बन गई और उस विस्पोर्ट का मलबा पूरे ग्राय पर फेल गया था उन वेगयनिकों के अनूसा वहाँ पर कोई एलियन अमला नहीं हुआ था अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चेनल को जरूर सब्सक्राइब करें